नमस्ते, Radhe Radhe, hello everyone, welcome to our channel Bioverse the universe of biology. तो आज हम MCQ बेस्ड क्वेश्चन करने वाले हैं Bsc 6th sem के पेपर फर्स्ट जो आपका botany का है, cytogenetics, plantbreeding and nanotechnology. यहाँ पे जो आज हम क्वेश्चंस करने वाले हैं वो आपके रिलेटेड होने वाले हैं जेनेटिक्स से। टोटल क्वेश्चन जितने भी हैं वो आपके जेनेटिक्स से ही हैं कि किस तरीके से क्वेश्चन वहाँ पे पूछे जा सकते हैं, ठीक है, जेनेटिक्स से। चलिए स्टार्ट करते हैं, लेकिन स्टार्ट करने से पहले अगर चैनल पे आप पहली बार विजिट कर रहे हैं, वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर लें। चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चंस की अगर हम बात करें, ठीक है, यहाँ पे पहला क्वेश्चन दिया गया है, the tendency of an offspring to resemble its parent is known as. ठीक है, कोई, अ, जो, अ, मतलब बच्चा हो रहा है, ठीक है, पेरेंट्स हैं उनका चाइल्ड हो रहा है, ऑफस्प्रिंग का मतलब होता है चाइल्ड या बच्चा, ठीक है, उस वो अपने पेरेंट्स की तरह रिजेम्बलेंस रखेगा या दिखेगा, ये किस चीज़ को डिनोट करता है, इसे हम क्या कहते हैं, ठीक है, इसे क्या कहते हैं हम, हेरिडिटी कहते हैं, ठीक है, क्या कहते हैं, हेरिडिटी कहते हैं, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, who is the father of genetics. ठीक है, फादर ऑफ जेनेटिक्स किसे कहा जाता है, मॉर्गन, मेंडल, वॉटसन, बेटसन। तो आप सबको पता है कि शॉर्ट नाम दिया गया है इन्हें, ग्रेगर जॉन मेंडल को क्या कहा जाता है, ग्रेगर जॉन मेंडल को कहा जाता है फादर ऑफ जेनेटिक्स। ठीक है, मेंडल जी ने सबसे ज़्यादा डिस्कवरी की थी सबसे पहले, ठीक है, इसी वजह से इनको फादर कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा रहा है कि the alternate form of gene, gene के अल्टरनेट फॉर्म को क्या कहते हैं, alternate type, recessive character, dominant character, allele. तो मैंने आप सबको बताया था कि जीन के अल्टरनेट फॉर्म को या म्यूटेंट फॉर्म को क्या कहते हैं, ये इसका अलील है, ठीक है, क्या कहलाता है, अलील कहलाता है। क्या अल्टरनेट फॉर्म, अल्टरनेट लिख दे यहाँ पे या म्यूटेंट लिख दे, तो किसी जीन का, ये कोई जीन है, ठीक है, इसका ये अल्टरनेट फॉर्म क्या कहलाएगा, अलील कहलाएगा। यहाँ पे यही बात कही जा रही है, ठीक है। The crossing of F one to either of parents is known as, ठीक है, यहाँ पे मैंने कुछ क्रॉसेस के बारे में आपको बताया था, test cross, back cross, reciprocal cross, self cross, ठीक है, ये सब, अ, फर्स्ट सेकंड क्लास में मैंने आपको बेसिक कॉन्सेप्ट में पढ़ाया था। तो यहाँ पे बोला जा रहा है कि अगर एफ वन जनरेशन, ठीक है, the crossing of F one to either of parents is known as, ठीक है, अगर आप एफ वन जनरेशन को किसी भी पेरेंट से आप, अ, क्रॉस कराएंगे, ठीक है, चाहे वो डोमिनेंट हो या रिसेसिव हो, तो उसको क्या कहेंगे, उसे हम क्या कहते हैं, उसे हम कहते हैं बैक क्रॉस, ठीक है, बैक क्रॉस कहते हैं। फिर क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि homozygosity and heterozygosity of an individual can be determined by, किसी भी इंडिविजुअल की होमोजाइगोसिटी एंड हेट्रोजाइगोसिटी, मतलब उसमें होमोजाइगस से भी वो क्रॉस कर ले एंड हेट्रोजाइगस से भी वो क्रॉस कर ले, मतलब ये कोई, अ, आपका कैरेक्टर है, ठीक है। ये हो गया आपका ए और कैपिटल ए, ये आपका स्मॉल स्मॉल ए या कैपिटल ए कैपिटल ए इससे भी क्रॉस कर ले और कैपिटल ए और स्मॉल ए इससे भी क्रॉस कर ले। होमोजाइगोसिटी, ये आपके होमोजाइगस हो गए और हेट्रोजाइगस दोनों से कर ले, तो इस प्रोसेस को क्या कहते हैं, टेस्ट क्रॉस कहते हैं। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पे पूछा जा रहा है an exception of Mendel's law. Mendel law का क्या है, एक्सेप्शन क्या है? तो आप सबको पता है लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट किसने दिया था, लि-, अ, मेंडल जी ने दिया था, ठीक है। अब लिंकेज की बात करें तो लिंकेज को देने वाले कौन थे, टी एच मॉर्गन, ठीक। तो इसको यहाँ छोड़ते हैं। फिर लॉ ऑफ डोमिनेंस की बात की जाए, लॉ ऑफ डोमिनेंस जिसे लॉ तो नहीं कहते हैं, हाइपोथेसिस कहते हैं, लेकिन दिया मेंडल जी ने था। प्योरिटी ऑफ गैमेट या लॉ ऑफ सेग्रीगेशन जिसे कहते हैं, ये भी किसने दिया था, ये भी मेंडल जी ने ही दिया था। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा linkage. Linkage is not given by Mendel, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि pea plant were used in Mendel experiment because, तो जो पी प्लांट था उसका यूज मेंडल ने क्यों किया, क्योंकि वो चीप था। ये तो बेस्ट आंसर नहीं होगा कि वो चीप था। इजीली अवेलेबल था, अम, ऐसा भी नहीं है कि हमें एकदम इजीली अवेलेबल था, उसमें सिक्स मंथ का सब टाइम लग रहा था। नेक्स्ट कह रहा है they had contrasting character. Contrasting character का मतलब एक ही प्लांट में डिफरेंट डिफरेंट कैरेक्टर का। आप सबको पता है कि इन्होंने पी प्लांट से सेवन कंट्रास्टिंग कैरेक्टर्स लिए थे, ठीक है। पी प्लांट से सेवन कंट्रास्टिंग कैरेक्टर लिए थे, वो सेवन कंट्रास्टिंग कैरेक्टर उनके पॉड पे, उनके सीड पे, उनके फ्लावर पे, उनके एक्सिस पे, इन सारी चीज़ों पे बेस्ड थे। इस वजह से उन्होंने पी प्लांट को चूज़ किया था, ठीक है। Mendel's finding were rediscovered by, यहाँ पे बात की जा रही है कि जो मेंडल की डिस्कवरी थी, आप सबको पता है कि उन्होंने एटीन एटी, अ, सिक्सटी के नियर अबाउट अपनी डिस्कवरी की थी, लेकिन इसको रिकॉग्नाइज कब किया गया, नाइनटीन हंड्रेड में, जब इनका डेथ हो गया था, ठीक है। सॉरी, एटीन सिक्सटीज़ में इनकी डेथ हुई थी, उसके थ्री थर्टी ईयर या फोर्टी ईयर बाद इसकी डिस्कवरी फिर से हुई थी नाइनटीन हंड्रेड में, after the death of Mendel. तो वो कौन-कौन से साइंटिस्ट थे जिन्होंने इसकी डि-, डिस्कवरी की थी, कॉरेंस, डिवरीज, सेमार्क, ऑल। तो यहाँ पे हो जाएगा ऑल। इन तीनों ने डिफरेंट डिफरेंट जगहों पे अलग-अलग तरीके से सेम प्रोसेस की डिस्कवरी की, और जब पीछे थोड़े से रि-, रिसर्च पेपर वगैरह देखे तो पता चला कि जो डिस्कवरी ये आज कर रहे हैं नाइनटीन हंड्रेड में, उसके बारे में मेंडल पहले ही बता चुके हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है मेंडल्स डाई हाइब्रिड रेशियो। आप सबको पता है मेंडल का मैंने दो क्रॉस आपको पढ़ाया था, मोनो हाइब्रिड और डाई हाइब्रिड क्रॉस, ठीक है। Mono hybrid, di hybrid. Mono hybrid, hybrid में सिंगल कैरेक्टर लिया जा रहा था और यहाँ पे डाई हाइब्रिड में डबल कैरेक्टर लिया जा रहा था, like capital A small A capital B small B, दो कैरेक्टर्स की बात हो रही थी, यहाँ पे सिर्फ एक कैरेक्टर लिया जा रहा है। तो जो रेशियो था, आप सबने देखा था कि कुछ रेशियो में चीज़ें आ रही थी, जो उसका फिनोटाइप और जीनोटाइप का कुछ रेशियो था, वो रेशियो क्या था, ठीक है, डाई हाइब्रिड का रेशियो क्या था, तो आप सबको याद होगा कि वो रेशियो था nine is to three is to three is to one का रेशियो, ठीक है, यही रेशियो आता था। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि crossing over in diploid organism is responsible, is responsible for, जो क्रॉसिंग होता है डिप्लॉयड ऑर्गेनिज्म में वो किस चीज़ के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, ठीक है, रिकॉम्बिनेशन ऑफ लिंक्ड जीन, ठीक है, segregation of alleles, dominance of gene, linkage between genes. तो क्रॉसिंग ओवर किस लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, सेग्रीगेशन ऑफ एलील, एलील को सेग्रीगेट करने के लिए, अलग-अलग करने के लिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि crossing over takes place between, crossing over होता कहाँ है, sister chromatids of homologous chromosome, मतलब ये इन दोनों के बीच में, non sister chromatids of homologous chromosome, मतलब ये एक क्रोमोसोम और ये एक क्रोमोसोम, इन दोनों के बीच में ये नॉन सिस्टर हो गए, ये सिस्टर वाले हो गए थे, तो ये बात तो सही कह रही है कि क्रॉसिंग ओवर यहीं पे ऐसे होता था, ठीक है, चलिए इसको मान लेते हैं, लेकिन थर्ड भी पढ़ेंगे, sister of non homologous chromosome, यहाँ पे sister of non, non homologous chromosome लिख दिया, क्या सिस्टर ऑफ, क्रोमेटिड का नाम तो लिखा नहीं यहाँ पे, तो ये इसलिए गलत हो गया। डीएनए एंड आरएनए ये भी गलत हो गया, तो करेक्ट आंसर आपका हो गया ये वाला कि नॉन सिस्टर क्रोमेटिड के बीच में क्रॉसिंग ओवर होता है, एक्सचेंज ऑफ जेनेटिक मटेरियल होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा जा रहा है chromosome complement with two nine minus, uh, two nine one is called as. ये जो प्रोसेस होता है कि जब क्रोमोसोम की जो टू एक्स आपको सबको पता है, मतलब ट्वेंटी थ्री पेयर इंटू टू, यानी कि फोर्टी सिक्स माइनस वन अगर हो जाए, फोर्टी फाइव क्रोमोसोम हो जाए, इस प्रोसेस को हम क्या कहेंगे, ठीक है। Monosomy, trisomy, nullisomy, tetrasomy, the process is known as tetrasomy, ठीक है। इस प्रोसेस का आंसर क्या हो जाएगा, सॉरी मोनोसोमी, ठीक है। इसे हम क्या कहते हैं, मोनोसोमी कहते हैं। एक क्रोमोसोम क्या होता है इसमें कम हो जाता है, ठीक। Most striking example of point mutation is found disease, ठीक है, पॉइंट म्यूटेशन इनमें से किस डिजीज में होता है? ठीक है, कई सारा डिजीज दिया है, night blindness, Turner syndrome, Down syndrome and sickle cell anaemia. तो सिकल सेल एनीमिया में क्या होता है, पॉइंट म्यूटेशन होता है। इसमें आपका ब्लड इस शेप से क्या होता है, इस तरीके के शेप में आ जाता है, और यहाँ पे जो पॉइंट मतलब एक पॉइंट पे है, जैसे ए यू जी करके हम कोडिंग करते हैं तो इसका यू किसी और के साथ रिप्लेस कर दिया जाता है, इसमें पॉइंट म्यूटेशन होता है। ठीक है, म्यूटेशन पढ़ते वक्त मैंने आपको बताया था। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि Down syndrome is example of, तो डाउन सिंड्रोम किसका एग्जाम्पल है? Down syndrome example of trisomy, trisomy का एग्जाम्पल है। The holandric gene are located on, जो होलैंड्रिक जीन होते हैं वो किस पे लोकेटेड होते हैं, ये बात मैंने आपको बताई थी। माइटोकॉन्ड्रिया पे, एक्स क्रोमोसोम पे, वाई क्रोमोसोम पे, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा कि होलैंड्रिक जीन आपके एक्स क्रोमोसोम पे रिलेटेड होते हैं। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे जो आपके जेनेटिक्स के मैंने पहले भी क्वेश्चन कराए हैं सेल बायो के साथ, लेकिन ये मैंने कुछ और, अ, अनदर क्वेश्चन सर्च किए थे जो आपके लिए हेल्पफुल हो सकते थे, तो मैंने इनको भी आपके साथ शेयर किया ताकि आपके एग्जाम में एक आइडिया लग सके क्योंकि आपके पेपर किस तरीके से होने वाले हैं। तब तक के लिए पढ़ते रहिए, बढ़ते रहिए। Thank you everyone.